किसान साथियों, आज इस कार्यक्रम में हमारे मेहमान हैं doctor Rajesh Tripathi. Doctor Rajesh Tripathi programme lead हैं स्कूल ऑफ बिजनेस पेट्रोलियम विश्वविद्यालय देहरादून में, और आज आपसे बातचीत का विषय रहेगा ऊर्जा संरक्षण क्यों है ज़रूरी। डॉक्टर राजेश त्रिपाठी, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज के इस कार्यक्रम में।
बहुत बहुत धन्यवाद आमंत्रित करने के लिए।
डॉक्टर त्रिपाठी, हम सभी जानते हैं कि विश्व में आज का सबसे चर्चित विषय यदि है तो वो है ऊर्जा। हम सभी जानते हैं कि ऊर्जा के बिना कोई भी कार्य संभव नहीं है और पूरे विश्व में इस तरह के आयोजन हुए, बड़े-बड़े सम्मेलन हुए, जिसमें क्योटो प्रोटोकॉल एक बहुत बड़ा मील का पत्थर और अब जो पेरिस में कन्वेंशन हुआ उस पर लगातार क्रियान्वयन की बात की जा रही है। हमारे प्रधानमंत्री लगातार इन आयोजनों से जुड़े रहे हैं और उनके जो प्रमुख भाषण है उसमें ऊर्जा संरक्षण को लेकर और नवीन तकनीकी को लेकर वो लगातार बातचीत करते रहते हैं। तो आप वर्तमान परिदृश्य में किस तरह से ऊर्जा की आवश्यकताओं पर अपने विचार रखेंगे?
ऊर्जा के विषय में अगर मैं बात करूँ तो कहा जाता है कि अगर ऊर्जा ना हो तो यानी मनुष्य शिथिल हो जाएगा। तो ऊर्जावान किसी भी परिप्रेक्ष्य में अगर आप देखें तो ऊर्जा का महत्व हर परिदृश्य में है, हर क्षेत्र में है। और माना जाता है अगर अगर मैं पाषाण काल से लेके अभी तक का मानव सभ्यता के विकास को देखूँ तो ऊर्जा की जो खोज है या ऊर्जा का जो डिस्कवरी माना गया वो बहुत ही महत्वपूर्ण खोज मानी गई। और उस परिप्रेक्ष्य में देखें तो ऊर्जा जो विज्ञान विज्ञान का नियम कहता है कि ऊर्जा को क्रिएट नहीं किया जा सकता, ऊर्जा को को नष्ट नहीं किया जा सकता, हाँ कन्वर्ट किया जा सकता है, यानी कि उसको परिवर्तन किया जा सकता है। हाल फिलहाल में जब हम औद्योगिकरण की बात करते हैं तो औद्योगिकरण के नाम पर काफी ऐसे व्यवस्थाओं का जन्म हुआ जो कि जिसको हम ऑटोमेटेड व्यवस्था कहते हैं, यानी कि मशीन चालित व्यवस्था जिसको कहते हैं। अब मशीन को चलाने के लिए फिर से हमें ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है। अब उस ऊर्जा के जो स्रोत माने गए उसमें जो आसान स्रोत था वो था पेट्रोलियम पदार्थ हो गया आपका हाइड्रोकार्बन जिसको हम कहते हैं, तो उसका प्रयोग बहुत तेजी से बढ़ा। वो आसान तो है लेकिन उसके साथ साथ समस्या सबसे बड़ी ये है कि उससे वातावरण काफी प्रदूषित हुआ। और हम सभी जानते हैं कि बीच में एक बहुत बड़ी समस्या आई थी जिसको हम कहते हैं ओजोन लेयर में छेद होना। उसके बाद ये माना जा रहा था कि अगर इसको रोका नहीं गया तो पूरा पूरा मानव सभ्यता खतरे में पड़ जाएगा, क्योंकि उसके पैराबैंगनी किरणें अगर पड़ती तो उससे हमें त्वचा कैंसर और ये सारी चीजों का समस्या आना था। तो उसके बाद ही कई सम्मेलन हुए जिस पर इस बात का युवा की ऊर्जा को संरक्षण कैसे किया जाए, अक्षय ऊर्जा की तरफ ज्यादा बात की जाए और जिसको हम ग्रीन एनर्जी कहते हैं यानी कि हरित ऊर्जा जिसको हम कहें, तो उस पर अब काफी काम हो रहा है। आप अभी हाल फिलहाल में हाइड्रोजन बेस्ड ऊर्जा की बात आ गई है जिसको हाइड्रोकार्बन्स को रिप्लेस कर यानी कि उसको उसको हटाकर अब हम हाइड्रो बेस्ड ऊर्जा की बात कर रहे हैं या फिर हम ऐसे ऊर्जा अक्षय ऊर्जा की तरफ जाएं जो कि वातावरण को प्रदूषित ना करे।
वर्तमान में जब हम अपने ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें, भारत में एक बहुत बड़ी संख्या ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है, वहाँ ऊर्जा की जो आवश्यकता है वो भी लगातार बढ़ रही है डॉक्टर साहब। तो ये किस रूप से हमारी ऊर्जा की आवश्यकताओं को पूरा करने में एक बाधा भी बन सकती है और क्या ग्रामीण क्षेत्र इसमें कोई बड़ी भूमिका निभा सकते हैं ऊर्जा संरक्षण में?
महात्मा गांधी जी कहा करते थे कि असली भारत देखना हो तो हमें ग्रामीण परिवेश में जाना पड़ेगा। उन्होंने औद्योगिकरण को नकारा नहीं, लेकिन उन्होंने कहा कि जो हमारी अर्थव्यवस्था होनी चाहिए वो ग्राम स्वराज का अवधारणा उन्होंने दिया, साथ में ग्राम अर्थव्यवस्था जिसको हम कॉटेज इंडस्ट्री या बेस इसको कहते हैं, यानी कि अगर गांव का विकास होगा तो ही देश का विकास हो पाएगा। अब विकास की जब बात आती है तो फिर ऊर्जा की बात आ जाती है। अब उस ऊर्जा को कैसे बनाया जाए, हालांकि मैं फिर से कहूंगा कि बनाने वाला कॉन्सेप्ट नहीं आता, यानी कि ऊर्जा को कहीं ना कहीं हमें प्रयोग करना है और उसको इस तरीके से समुचित प्रयोग करना है कि वो कहीं ना कहीं प्रकृति को नुकसान न पहुंचाए। जब हम गांव की बात करते हैं तो ये भी देखा गया कि पेड़ों को बहुत काटा गया ताकि खेती उपयोगी जमीन को तैयार किया जाए, उसमें पेड़ कटे। अब पेड़ कटने के कारण क्या हुआ कि फिर से जो एक जिसको हम नेचुरल साइकिल या प्राकृतिक व्यवस्था है उसको उसको कहीं ना कहीं नकारात्मक प्रभाव पड़ा। अब गांव में भी इस बात को, जैसा कि मोदी जी का एक विजन है कि स्मार्ट विलेजेस यानी कि स्मार्ट गांव को प्रयोग में लाया जाए और उसमें क्या होगा कि अक्षय ऊर्जा की तरफ बढ़े, यानी सोलर ऊर्जा की बात आ गई। ये हम सौभाग्यशाली हैं कि चूंकि भारत मेडिटेरियन क्लाइमेट में पड़ता है, यानी कि भारत के पास समुचित सूर्य की किरणें मौजूद हैं, यानी सौर ऊर्जा मौजूद है। अब उस सौर ऊर्जा को अगर हमने ठीक से प्रयोग कर लिया, जैसे कि हमने आप, आपने देखा होगा कि इस समय जो सरकारें हैं उनके पास स्पेशल बजट दिया गया है कि आप सौर पैनल्स लगाएं, जिसको हम सोलर पैनल्स कहते हैं, वो लगाएं। तो अगर उसको आप हमने यूज कर लिया, क्योंकि अभी भी हम तमाम बातों के बाद ये सत्य है कि हमने सौर ऊर्जा का या फिर विंड एनर्जी जिसको हम कहते हैं कि पवन ऊर्जा या पवन चक्की, इन सब का ठीक से प्रयोग किया नहीं।
पवन
अभी भी हम पेड़ काट कर उनकी लकड़ी को जलाकर उसका उसे आग उत्पन्न करने वाला चीज कर रहे हैं, जिससे कहीं ना कहीं कार्बन उत्सर्जन काफी हो जाता है। कार्बन उत्सर्जन से फिर से प्राकृतिक व्यवस्था में कहीं ना कहीं दखल पड़ रही है, क्योंकि उससे कार्बन लेवल काफी बढ़ जाता है, जिसको हम कार्बन फुटप्रिंट कहते हैं। अब ग्रामीण व्यवस्था में ये थोड़ी बातें समझाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन अब ग्रामीण भी इस बात को समझ रहे हैं। मैं फिर से कहूंगा कि अगर पुराने ग्रामीण परिवेश पर जाएं तो उनको इस बात का भली भांति ज्ञान था। इसीलिए बड़ी बड़ी जो विश्व की नामचीन विश्वविद्यालय हैं वो इस समय इंडिया आ रहे हैं और वो आदिवासियों के रहन सहन का अध्ययन कर रहे हैं कि उन्होंने किस तरीके से प्रकृति का सामंजस्य किया है, ऊर्जा प्रकृति से ही ली है लेकिन प्रकृति को नुकसान नहीं पहुंचाया। गोबर गैस का कॉन्सेप्ट की अवधारणा आप देख ही रहे हैं, उस पर काफी काम किया गया है। इसके अलावा अब इस तरीके से गांव में व्यवस्था लाई जा रही है कि कम से कम कोयले या पेड़ों का प्रयोग हो और ईंधन ईंधन के लिए, क्योंकि नॉर्मली देखा गया, समानता देखा गया है कि जो गाँव में जो ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है, या तो ईंधन या फिर घरों को प्रकाशवान करने की आवश्यकता।
ईंधन के लिए खास तौर से।
तो धीरे धीरे इस पर भी काम हो रहा है। जैसे कि बिहार के एक व्यक्ति ने चावल की भूसी से बिजली का संयंत्र लगाकर दो तीन गाँवों को उसने विद्युतीकरण का काम किया। तो इस तरीके से गाँव में भी अब काफी चेतना आ रही है और ऊर्जा के संरक्षण पर काफी काम हो रहा है।
सर्कुलर इकोनॉमी जो जिसे हम कह रहे हैं, ये वास्तव में है क्या?
सर्कुलर इकोनॉमी अगर आप देखें यानी वृत्त, यानी कि एक अर्थव्यवस्था जो कभी समाप्त न हो, क्योंकि अभी तक जो व्यापार का जो अवधारणा थी या व्यापार का जो एक संरचना थी वो ये था कि वस्तु बनेगी और वस्तु के उपयोग के बाद वो उसका कोई प्रयोग रह नहीं जाता था, तो उसको हम डंपिंग यानी कि वो उसको हम फेंक देते, वो एक तरीके से वेस्ट यानी कि कूड़ा हो जाता। अब ये बात आ रही कि अगर क्या हम उसी वेस्ट या कूड़े को फिर से प्रयोग में लाएं तो जो फिर से का जो जो कॉन्सेप्ट है यानी कि अवधारणा है, वो वही सर्कुलर इकोनॉमी की बात करती है, यानी कि जो एक चक्र है वो कभी समाप्त ना हो, वो चक्र चलता रहे। तो अर्थव्यवस्था एक ऐसी बनाई जाए कि वस्तु बने, उसका उपयोग हो, उपयोग होने के बाद जो निष्प्रयोग चीज वस्तु है उसको फिर से जो लाए।
यदि पराली की बात हम करें तो पराली एक विवाद का विषय भी रहा है दो राज्यों के बीच में, लेकिन हम जानते हैं कि वो एक उत्पाद है और जिसका जिसको जलाने के बाद वो पर्यावरण को भी नुकसान देता है।
हाँ, हाँ। हम्म, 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 हम्म।
तो क्या कृषि उत्पाद को जैसे पराली को है, तो पराली का प्रयोग किया जा सकता है विभिन्न चीज़ें बनाने में?
पराली हमेशा से विवाद का, का केंद्र रहा, लेकिन अब साइंटिस्ट खास तौर से पूसा के जो साइंटिस्ट हैं वो इस पे काम कर रहे हैं। कई और भी संस्थान हैं जो केंद्र संचालित संस्थान हैं वो भी इस पे काम कर रहे हैं। और भी हाल फिलहाल में पराली से ऊर्जा के स्रोत भी ढूंढे गए। पराली के कई, जिसको इंग्लिश में हम बाई प्रोडक्ट्स कहते हैं, यानी कि पराली के बेस पर हम थाली बना सकते हैं। आप जानकर हैरत करेंगे कि यूरोप में जिस पत्तल को हम लोग बचपन से खाने में प्रयोग करते आ रहे हैं उसका पेटेंट ले लिया। अब हम हिंदुस्तान में रहते हुए इन चीजों को अगर संरक्षण ना कर पाए और जिन चीजों से हमें विवाद मिल रहा था अगर इसी को अगर हमने सही से प्रयोग कर लिया तो ये हमारे आय के साधन भी हो सकते हैं और इससे इससे काफी कुछ ऊर्जा का भी संरक्षण होगा और ऊर्जा का सृजन भी होगा।
अब कृषि की हम बात कर रहे हैं तो किसानों को क्या सलाह देना चाहेंगे, किस तरह से ऊर्जा को संरक्षित रख सकते हैं, उसका संरक्षण कर सकते हैं, क्योंकि अब ये गर्मियों का मौसम है, ऊर्जा की आवश्यकताएं बढ़ेंगी और किसानों को उतनी ऊर्जा नहीं मिल पाएगी, है ना, हमारी अपनी सीमाएं हैं, तो क्या सलाह है उनके लिए?
बिल्कुल। देखिए, किसान तो अपने कृषि पर ही आधारित है, तो अब उस कृषि की योजना बनाना बहुत आवश्यक है, जिसको हम कहते हैं फसल की योजना बनाना। अब नैनो यूरिया से जो एक बोरी यूरिया को लाने के लिए यानी कि जो परिवहन करने में जो ऊर्जा यानी पेट्रोल या डीजल की आवश्यकता पड़ती, अब वो घट गई, क्योंकि नैनो का मतलब यानी कि मुश्किल से 100 एम एल हुआ या फिर एक लीटर हुआ। अब एक लीटर यूरिया और कहाँ एक बोरी, अब उसका परिवहन में जितना पेट्रोल और डीजल लग रहा था, यानी कि कहीं ना कहीं अब अगर किसान इस बात के लिए सजग हो जाए कि हम कौन सी चीज़ें प्रयोग करें जिससे हमारी ऊर्जा का भी संरक्षण हो और लाभ भी बना रहे और उस पर उत्पादकता पर यानी कृषि उत्पाद पर भी कोई प्रभाव ना आए। तो ऑर्गेनिक खेती की बात हो रही है, कंपोस्ट हम यूज़ कर सकते हैं। कृत्रिम फर्टिलाइजर से अच्छा बेहतर है कि अगर हम कंपोस्ट का यूज़ करें, उसके लिए हमें अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता भी नहीं है, आप डंप करके उसको बना भी सकते हैं। और वो जो ऑर्गेनिक खेती है वो इस समय विश्व में बहुत बढ़िया कीमत भी मिल रही है किसानों को। और आप जानकर हैरत करेंगे कि जर्मनी में दो अवधारणा आ गई है, एक होती है एमआरपी और एक होती है इको प्राइस। अब वहां के लोग पर्यावरण को बचाने के लिए इको प्राइस जो कि ज्यादा महंगा पड़ता है उसको देने के लिए तैयार है। तो यानी अगर किसान ये बात को साबित कर दे कि उसने ऑर्गेनिक पद्धति से इसको उत्पाद को मैनेज किया है यानी प्रबंधन किया है, तो उसको उत्पाद या उपज का अतिरिक्त दाम भी मिलने वाला है और कहीं ना कहीं यानी कि वो अपना एक सामान्य नागरिक के तौर पर अपने योगदान को भी स्थापित कर सकता है।
डॉक्टर त्रिपाठी, हम सभी जानते हैं कि कृषि के लिए मशीनों का प्रयोग हो रहा है, चाहे वो थ्रेशर हो, जुताई के लिए, कटाई के लिए, हर चीज़ के लिए कहीं ना कहीं ऊर्जा प्रयोग में लाई जा रही है और उसके लिए ईंधन का प्रयोग हम कर रहे हैं। तो इसको कैसे कम किया जा सकता है?
काफ़ी काम हो रहा है। अगर मैं अभी परिवहन की बात करूँ, काफ़ी काफ़ी प्रयोग चल रहे हैं, बहुत शीर्ष स्तर पर ये प्रयोग चल रहे हैं। अभी जो हमारे पर, परिवहन मंत्री हैं गडकरी साहब, वो अपनी जो वाहन यूज़ कर रहे हैं वो हाइड्रोजन बेस्ड कार यूज़ कर रहे हैं। हाइड्रोजन को भविष्य की ऊर्जा माना जा रहा है और उसको ग्रीन एनर्जी यानी हरित ऊर्जा हम कहते हैं, यानी उसमें कोई प्रकृति को नुकसान भी नहीं, क्योंकि कार्बन उत्सर्जन लगभग जीरो रहेगा, लगभग क्या जीरो ही रहेगा, क्योंकि उसमें कार्बन है ही नहीं। तो अगर ये प्रयोग हमारे सफल हो गए तो जो भी कृषि उपकरण है जो कि पारंपरिक ऊर्जा स्रोत से चलते हैं यानी कि पेट्रोल और डीजल से, वो रिप्लेस कर दिए जाएंगे और उससे काफी वातावरण में फायदा आएगा। और लेकिन हालांकि अभी प्रयोग चल रहा है, लेकिन हम मान रहे हैं कि ज्यादा नहीं, मुश्किल से 10 साल में हम देख पाएंगे कि धीरे धीरे ये जो पेट्रोल चलित या डीजल चलित जो कृषि उपकरण है वो रिप्लेस होंगे। और साथ में सरकार ने इस बात को भी इंश्योर कर दिया है, यानी कि प्रभावी बना दिया है कि जो बिजली का वितरण है उसमें सौर ऊर्जा कंपलसरी कर दिया है। राज्यों को ये आदेशित है और उनको ये निर्देशित है कि आप सौर ऊर्जा का कॉम्पोजिशन बढ़ा दें, यानी कि उसका उसका जो प्रतिशत है वो बढ़ा दें। अगर सौर ऊर्जा फिर से मानी जाती है कि हरित ऊर्जा में आती है और ये जो बिजली चलित उपकरण है, यानी अगर उसमें सौर ऊर्जा का प्रयोग शुरू हो जाएगा तो जाहिर सी बात है कि जो हमारी कृषि उत्पाद है उसको भी कोई नुकसान नहीं पहुंचने वाला है और जो क्वालिटी और क्वांटिटी यानी कि यानी कि गुणवत्ता और संख्या, उस पर कोई प्रभाव नहीं आएगा।
और हम ये बात भी जानते हैं कि सरकार सौर पैनल लगाने के लिए, सौर प्लांट लगाने के लिए सब्सिडी भी देती है।
हाँ बिल्कुल, जो अभी जो नए नियम आए हैं उसमें अगर आप अपने घर में सौर पैनल लगा रहे हैं यानी सौर पटल लगा रहे हैं तो उस पर आपको, अगर मैं सही हूं तो करीब 40 परसेंट के आसपास सब्सिडी मिल दी जा रही है आपको, जो कि बहुत बड़ा है। और अगर उस सौर पटल से आपका काम जो गृह उपयोगी चीजें हैं वो हो जाती हैं, उसके उपरांत अगर वो बचता है आप उसको बेच भी सकते हैं और उसका आपको उचित समुचित दाम भी मिलेगा।
तो डॉ राजेश त्रिपाठी, आज आप इस कार्यक्रम में आए और आपने हमारे श्रोताओं को बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी कि ऊर्जा को लेकर किस तरह के प्रयोग किए जा रहे हैं, सरकार किस तरह से इसको लेकर बहुत सजग है और ख़ास तौर से हमारे जो ग्रामीण हैं उनमें भी जो किसान हैं कृषि उपकरणों का किस तरह से समुचित उपयोग करें। तो निश्चित तौर पर ये बहुत ही सार्थक बातचीत रही। आप आकाशवाणी स्टूडियोज़ में आए, आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।